हेलो गाइस, आप सबका अनीशा के इनक्रेडिबल वर्ल्ड में स्वागत है। आज हम बहुत ही आसान और डिलीशियस snacks बनाने जा रहे हैं, जिसे कहते हैं moong_bread. चलिए बिना देर किए शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए हमें चाहिए एक छोटी कटोरी मूंग दाल। इसे आधे घंटे के लिए पानी में भिगो के रखें। अब जबकि ये बहुत अच्छे तरह से सोख हो चुका है, हम इसका एक बैटर तैयार करेंगे। बैटर के लिए हम इसे एक मिक्सिंग बोल में डालेंगे और एक हरी मिर्च और थोड़े से पानी से एक बैटर रेडी करेंगे। अब इसमें हाफ टी स्पून हल्दी, हाफ टी स्पून लाल मिर्च और स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। अब मैं इसमें एक छोटी कटोरी बारीक प्याज कटे हुए डाल रही हूँ। ये प्याज ऑप्शनल है, आप चाहे तो बिना प्याज का भी बना सकते हैं। अब एक छोटी कटोरी शिमला मिर्च यानी कि कैप्सिकम डाल रही हूँ। अब इसमें एक छोटी कटोरी टमाटर ऐड कर रही हूँ। देखिए ये कितना कलरफुल हो गया है। ये बच्चों को भी बहुत अच्छा लगता है खाने में और बहुत हेल्दी भी है। आप चाहें तो इसमें भुना हुआ ज़ीरा पाउडर भी डाल सकते हैं। और अब इस बैटर को बहुत अच्छे तरह से मिला लें। अब आप चाहें तो इस पूरे चीज़ को शैलो फ्राई भी कर सकते हैं, पर मैं ऑयल ब्रश करके इस moong_bread को फ्राई करने वाली हूँ। इससे ये और भी हेल्दी बनेंगे। पहले इस ब्रेड को दोनों तरफ से हल्का सेक लेंगे। जब ये ब्रेड अच्छे से सिक जाएं, हम अपने तैयार किए हुए बैटर को इस पे अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। ठीक इसी तरह हम दूसरे तरफ भी बैटर को बहुत अच्छे तरह से लगा देंगे।
अब इनको धीमी आंच पर गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे तरह से फ्राई करें। अगर ज़रूरत पड़े तो थोड़ा सा ऑयल भी ड्रिज़ल कर सकते हैं। अब हमारा गर्मा गर्म moong_bread सर्व करने के लिए तैयार है। इसे आप केचप, हरी चटनी, मेयो किसी भी चीज़ से खा सकते हैं। अब अगली बार जब भी कुछ क्रंची मंची और टेस्टी खाने का मन करे तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और मुझे मेरे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। Stay tuned, thank you, bye bye.